Next question. Question says a person traveling on a straight line moves with a uniform velocity v1 for some time and with veloc-, uh, uniform velocity v2 for the next equal time. सवाल ये एवरेज वेलोसिटी क्या होएगी और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं ना। बहुत ही सिंपल सवाल है। अ, इसको ऐसे देखते हैं कि मान लीजिए पार्टिकल आपका यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये ए पॉइंट है और ये मान लीजिए आपका बी पॉइंट है और ये सी पॉइंट है। बी को जानबूझ के मैंने, अ, सेंटर पे नहीं बनाया है। यहाँ पे आपका टी वन टाइम है, ये आपका वी वन वेलोसिटी है, ये पार्टिकल यहाँ से यहाँ जा रहा है, यहाँ वेलोसिटी वी टू, यहाँ टाइम टी टू है। ये मान लीजिए जनरल केस पहले बात कर लेते हैं। सो इस केस में जो आपका डिस्प्लेसमेंट होएगा, जो यहाँ से यहाँ तक आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ, लेट्स कॉल इट एस। सो ये आपका जो एक काम करते हैं, इसको डिस्प्लेसमेंट को एस वन कह देते हैं, ये डिस्प्लेसमेंट एस वन है और ये आपका डिस्प्लेसमेंट यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए एस टू है। तो जो आपकी एवरेज वेलोसिटी होएगी वो होएगी आपका total displacement divided by total time. So इसकी, अ, बात, इसका मतलब ये हो गया, ये होगा S one, uh, plus S two divide by T one plus T two, ये आपकी, अ, एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी यहाँ पे। नाउ इस केस में आपने कोई बात पता है, क्योंकि एक्सेलरेशन नहीं है, S is equal to U T का फॉर्मूला हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एस वन एस टू को लिख सकते हैं V one T one plus V two T two divided by T one plus T two, ये आपका इन जनरल फॉर्मूला हो जाएगा। नाउ इस केस में क्योंकि हमें दिया हुआ है कि टी वन और टी टू आपके दोनों टाइम बराबर हैं, सो ये दोनों T one T two time बराबर हैं, तो इसका मतलब ये आपकी जो एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी V average, so that will be equal to यहाँ पे, अ, इसको लेट्स से इसकी वैल्यू टी है, तो ये हो जाएगा V one T plus V two T divided by T plus T, और यहाँ से टी आपका कैंसिल हो जाएगा, तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा v one plus v two divided by two. So that means आपका option number A would be the right answer.